ये कुछ विपक्षी पार्टी वाले पिछले कुछ दिनों से महौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं पंजाब में कानून विवस्था खराब हो गई मैं उनसे पूछना चाहता हूँ ये जितने गैंग्स्टर काम कर रहे हैं पंजाब के अंदर ये मान साब लेके आया हैं कि अपने साथ ये तो तुम नहीं पैदा कर रखे हैं सारे इसके पहले तुम्हारी सरकारे थी इनी सरकारों ने इस पार्टी की सरकार ने करे हो चाहिए उस पार्टी की सरकार ने करे हो ये जितने गैंग्स्टर घूम रहे हैं पंजाब के अंदर ये सारे के सारे तुम्हारे पैदा कियों है तुम्हारे ही बच्चे हैं ये सारे के सारे लेकिन अब पंजाब के अंदर दो बड़ी बाते हो गई है आम आदमी पार्टी की सरकार बनने के बाद पिछले तीन महिने में दो बड़ी बाते हुई है पहली अब इन गैंग्स्टर का पहले जितने गैंग्स्टर काम करते थे जितने समाजिक तत्व काम करते थे जितने एंटी नेशनल काम करते थे उनके बाप सरकार में बैठे होते थे अब इनका सरकार में कोई बाप नहीं बचा अब इनको पॉलिटिकल संरक्षन देने वाला कोई नहीं बचा पहले इनको सब को पॉलिटिकल संरक्षन दिया जाता था अब इनको संरक्षन देने वाला कोई नहीं बचा इनका बाप कोई नहीं बचा सरकार के अंदर दूसरी बड़ी बात होती है तीन महिने के अंदर अब अगर पंजाब के अंदर कोई क्राइम होता है तो उसका दोशी पकड़ा जाता है 24 गंटे में, 48 गंटे में, 36 गंटे में, 72 गंटे में जो भी क्राइम करेगा वो पकड़ा जाएगा और उसे सक से सक सजा मिलेगी पहले क्राइम होते थे, क्राइम पहले भी होते थे, अपराद पहले भी होते थे, पकड़ा कोई नहीं जाता थे पटियाला के अंदर दंगे हुए, 24 घंटे के अंदर हमारी सरकार ने जो भी दोशी थे, उनको पकड़ के जेल में भेज़ दिया उसके बाद कपड़बी प्लेयर संदीब संदू उनकी हत्या कर दी गई उनकी हत्या करने वाले सारे के सारे जेल के अंदर बैठे हुए भी मोहाली बॉंब ब्लास्ट हुआ तीन दिन के अंदर पंजाब सरकार ने दोशियों को पकड़ के जेल में डाल दिया अभी जो हमारे सिंगर थे सिद्धू मुसेवाला जी उनकी हत्या की गई कल हमारी सरकार दिल्ली की तिहार जेल से उस गैंक्स्टर को पकड़ के लेके आई है जो अभी तक पंजाब सरकारे उसको पकड़ पाने में नाकामियाब थी अब पंजाब के अंदर कोई अगर गलत काम करेगा उसको बक्षा नी जाएगा चाहे उसको जहन्म से पकड़ के लाना पड़े उसको सजा दिल्वाएंगे मिर को याद है 2017 का चुनाव 2017 में चुनाव के 10 दिन पहले मोगा में बॉम ब्लास्ट हुआ था मोड में मोड में बॉम ब्लास्ट हुआ था आज तक कोई नी पकड़ा गया पांसाल हो गए कोई नी पकड़ा गया पहले जितने अपराद होते थे कोई नी पकड़ा जाता था क्यों नी पकड़ा जाता था पुलिस वाले को फोन आ जाता था उनका जो बाप बैठा होता था सरकार के अंदर क्याता था इसका कुछ नहीं करना लेकिन अब यह नहीं चलेगा और मैं आज पंजाब की जंता को भरोसा देना चाहता हूं किसी को नहीं बख्षेंगे जो गलत काम करेगा असमाजिक तत्व गैंग्स्टर एंटी नैशनल जो गलत काम करेगा किसी को नहीं मैदा हुए जितने गैंग्स्टर हैं उनको पकड़ रहे हैं मेरे को बताया गया पिछले तीन महिने में 130 से ज़्यादा गैंग्स्टर पकड़े जा चुके है 130 से ज़्यादा लेकिन जल्दी ऐसा समय आएगा जब गैंग्स्टर साफ हो जाएंगे पंजाब से कोई गैंग् मेंस्टर अपना गैंग चलाया करते थे हमारी सरकार ने वहां से सारा इनका जो गैंग चलता था वो बंद कर दिया उसके बाद इन नेताओं ने अपनी जेलों के अंदर अपने लिए वी आईपी रूम बना रखे थे कि कोई नेता जाएगा जेल में जाएगा तो उसके लि करना पड़ेगा पहले मोबाइल फोन खूब होते थे सारे मोबाइल फोन बंद कर दिये जेलों के अंदर से और जेलों के अंदर उन्हें शासन शुरू कर दिया